चिकन सूप फोर दा सौल के दो वीडियो को बहुत जादा प्यार देने के बाद आज लेके आया हूँ पार्ट थ्री एक कोलेज के प्रोफेसर ने अपनी सोशोलोजी की क्लास बाल्टीमॉर के स्लम्स मिली वो दोसो बच्चों के बारे में जानना चाहता था कि उनका फ्यूचर क्या हो सकता है उसने उन सभी दोसो बच्चों से पूछा कि तुम अपना अपना फ्यूचर इसमें लिखो उन सभी ने लिखा he has not got a chance 25 सल के बाद एक और सोशोलोजी का प्रोफेसर वहाँ पिक गया और उसने उन सभी बच्चों के बारे में जानना चाहा और वहाँ जाके वो शोक्त हो गया क्योंकि उसको पता चला कि उन दोसों में से 20 बच्चे मर गये थे और उन 180 में से भी 176 बच्चे अपनी लाइफ में बहुत आगे बढ़ गए थे कुछ लोयर्स बन गए थे, कुछ डॉक्टर्स बन गए थे, कुछ बिजनिसमेन बन गए थे मतलब सब अपनी शेत्र में सक्सेस्फूल बन गए थे ये देखकर वो हैरान हो गया तो उस प्रोफेसर ने उन सभी 200 बच्चों से पूछा कि ऐसा कैसे हुआ तुम सबकी सक्सेस्फूल बनने का रास क्या है तो उन सभी लोगों का एक ही आंसर था जिस टीचर के बारे में वो बात कर रहे थे, वो अभी भी जिन्दा थी पर बहुत जादा बूढ़ ही हो चुकी थी तो प्रोफेसर ने सोचा कि मुझे इनके पास जाना चीए तो वो प्रोफेसर उनके टीचर के पास गया और उसने उस ओल्ड लेडी से पूछा कि आपने इसा क्या मेजिक फोर्मूला किया कि ये सारे लोग सक्सेस्फुल वन गए आपने इसा क्या किया कि ये जो बच्चे स्लम्स में रहते थे वो आज इतने सक्सेस्फुल अचीवर्थ हैं तो टीचर ने एक प्यारी से स्माइल दी और जावाद दिया इस डेली वेरी सिंपल I loved those boys सिंपल सी बात ये है कि हर इंसान एक दूसरे की help करके बहुत आगे जा सकता है किसी की एक छोटी से help करने में हमारा कुछ नहीं जाता लेकिन उसकी पूरी life change हो जाती है इस स्टोरी से आप बहुत सारी बातें सीख सकते हैं लेकिन मेरे लिए सबसे important चीज यही है कि आप लोगों की मदद करें Spread love everywhere you go First of all in your own house Give love to your children, to your wife or husband, to a next door neighbor Let no one ever come to you without living better and happier Be the living expression of God's kindness Kindness in your face, kindness in your eyes, kindness in your smile Kindness in your warm greeting Mother Teresa धन्यवाद